Let's improve English.
वो अपनी पड़ोसन के साथ भाग गया। अगर आप उनकी शादी के लिए नहीं मानेंगे तो वो भाग के शादी कर लेंगे। फ्रेंड्स, इन सेंटेंसेस को हम English में कैसे कह सकते हैं? कुछ सेंटेंसेस के थ्रू मैं आपको सिखाऊंगा कुछ बहुत यूजफुल और कॉमनली यूज होने वाले फ्रेजेस और words. Do watch this video till the end. I am sure you learn many things from this video. मैं हमेशा वही चीज़ें मेंशन करता हूँ अपने वीडियोस में, वही फ्रेजेस और वर्ड्स मेंशन करता हूँ जिनको लोग अक्सर यूज़ करते हैं। नेटिव English के जो स्पीकर्स होते हैं वो इन वर्ड्स और फ्रेजेस का यूज़ करते हैं। अगर आप इनका यूज़ करेंगे तो आप भी बहुत नेचुरल साउंड कर सकते हैं, बहुत इंप्रेसिव साउंड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, लेट्स गेट स्टार्टेड। क्या आपको पता है भागकर शादी कर लेने के लिए भी एक स्पेसिफिक वर्ड होता है जो कि है elope. He eloped with his neighbour. He eloped with his neighbor, neighbor girl, ऐसे कह सकते हैं। He eloped. So if someone elopes, it means they secretly run away to get married. They elope. He eloped with his neighbor. If you don't approve of their marriage, they will elope. If you don't approve of, approve of. If you approve of something, it means you agree to that. You have no objection to that. So you approve of that. The common preposition that we use with this word is of. Make sure that you remember the required prepositions because prepositions are often mistaken by a lot of people. शायद आप सोच रहे हो कि भाग कर शादी कर लेना, इलोप तो आ गया लेकिन शादी करना तो आ ही नहीं रहा। तो आपको याद रखना है इलोप के अंदर ही होता है सीक्रेटली जाकर शादी करना, तो उसके लिए मैरी अलग से बताने की ज़रूरत नहीं है, इलोप में ही है वो। They will elope, it means they will secretly get married. कल सुबह तक मैं अपना काम निपटा लूंगा। मैं आपको यहाँ पर एक बहुत अच्छा फ्रेज सिखाना चाहता हूँ। I will get my work squared away by tomorrow morning. Squared away. If you get something squared away, it means you deal with it. You finish something, you deal with something, and you don't leave anything incomplete. To properly order, arrange, prepare, or take care of someone or something. It means to square something away. वो मैं निपटा लूंगा, तुम चिंता मत करो। कोई कह रहा है ना ये काम करना है, ये रह रहा है, वो रह रहा है, अरे तुम चिंता मत करो, मैं निपटा लूंगा उसे तो। I'll get it squared away. Don't worry. I will get it squared away. Don't fret, don't worry, don't panic. I'll get it squared away. जब भी आपको कहना है वो चीज़ मैं निपटा लूंगा, उस चीज़ को मैं पूरा कर दूंगा, आप कह सकते हैं I will get it squared away. It's a very nice phrasal verb to use. इस बात पे अब इतना उड़ने की ज़रूरत नहीं है, अब ज़्यादा उड़ो मत अगर एक बार जीत गए तो। उड़ने का मतलब क्या यहाँ पर हम फ्लाई का यूज़ करेंगे? नहीं, कहने का मतलब है इतना इतराओ मत, इतना घमंड मत दिखाओ। हम कह सकते हैं you don't need to be smug about it now. You don't need to be smug about it now.
अगर कोई स्मग है, इसका मतलब वो बहुत ज़्यादा प्राउड है, वो बहुत ज़्यादा घमंड दिखा रहा है, अपने आप को ऊंचा बता रहा है। यानी जैसे हम हिंदी में कहते हैं ना, इतना उड़ने की ज़रूरत नहीं है, उस पर ये एकदम सेट बैठ रहा है ये word. You don't need to be smug about it now. अब इस बारे में इतना ज़्यादा उड़ो मत, अब ज़्यादा उड़ो मत, एक बार जीत गए तो। Don't get smug just because you won once. एक बार जीत गए तो। Just because you won once don't get smug, यानी इतने घमंडी मत हो जाओ अब, इतने उड़ो मत अब। जब भी हम कहते हैं इतने उड़ो मत, उसके लिए English में ये एकदम बेस्ट वर्ड है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। और यही हमें करना होता है। हिंदी की एक बात के लिए English में कोई एक ऐसा फ्रेज, कोई वर्ड हमें ढूंढना चाहिए जो उस बात को सही से एक्सप्रेस कर पाए। और ये कर रहा है। वो झूठी कहानियां गढ़ता है, झूठी कहानियां गढ़ता है मतलब झूठ मूठ की कहानियां। He keeps fabricating stories, he keeps making up false stories. झूठी कहानी गढ़ने में वो माहिर है। He is great at fabricating stories, he is great at fabricating stories. झूठी कहानी गढ़ने में वो माहिर है। पता नहीं सबने मुझसे रूखा व्यवहार क्यों किया, सबने नज़रअंदाज क्यों किया मुझे। I don't know why everyone gave me the cold shoulder. Give someone the cold shoulder, बहुत यूजफुल इडियम, मतलब किसी को इग्नोर करना, उससे बात ना करना, उसको देखकर अनदेखा करना। It means giving him the cold shoulder. It's a pretty common and useful idiom. वो मुझसे रूखा व्यवहार करती है जब मुझसे गुस्सा होती है। She gives me the cold shoulder when she is angry with me, when she is annoyed with me, upset with me. She gives me the cold shoulder. Give someone the cold shoulder मतलब किसी को अनदेखा कर देना, उससे बात ना करना, यानी रूखा व्यवहार करना। तुमने तो मेरी जान ही निकाल दी थी, कहने का मतलब है तुमने मुझे बहुत ज़्यादा डरा दिया था। English में कह सकते हैं you scared me to death. You scared me to death, इसका मतलब है जान ही निकाल दी थी, यानी बहुत ज़्यादा डरा दिया था तुमने मुझे। You startled me, मेरी तो जान ही निकल गई थी जब मुझे तुम अपने कमरे में नहीं मिले। I was scared to death when I didn't see you in your room. क्या मुझे सब कुछ तुमसे पूछ पूछ के करना पड़ेगा? English में एक बहुत अच्छा फ्रेज होता है, will I have to run everything past you, everything by you. Run everything past someone, यानी कोई चीज़ किसी से पूछ कर करना, किसी को किसी चीज़ के बारे में बताना और ये जानने की कोशिश करना कि क्या उसको उस चीज़ से कोई एतराज़ है या नहीं, वो उस चीज़ के लिए तैयार है कि नहीं। To tell someone about something and to try to take their opinion on it. Will I have to run everything past you? Will I have to run everything by you? तुमसे पूछ कर करना पड़ेगा, सब कुछ मुझे तुम्हें बताना पड़ेगा। I was watching an English movie and I just heard someone using this phrase and I thought that it was pretty useful. Run everything past someone, यानी किसी को बता बता कर कुछ करना, उसको बता देना। नहीं तो आप English में इसको ट्रांसलेट करेंगे सिंपली तो ऐसे कहेंगे, will I have to ask you whenever I want to do something. लेकिन एक बहुत अच्छा तरीका है कहने का, will I have to run everything past you, run everything by you.
इसका एक और मतलब होता है। अगर आप कहते हैं could you run that by me again, इसका मतलब है एक बार फिर से बताओगे आपने क्या कहा। Could you please run that by me again, could you please run that past me again, एक बार फिर से कहोगे आपने क्या कहा। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई है। इसी तरह से अपने English को इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। सो फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले video lesson में। तब तक अपना ख्याल रखना। Take care and bye bye.